हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं चार बहुत ही बढ़िया होम रेमेडीज के बारे में जो कि आपके बढ़े हुए blood pressure को कम करने में आपकी मदद करेंगी। तो अगर आपका blood pressure बढ़ा रहता है, आप उसकी दवाइयां ले रहे हैं बट उसके बावजूद आपका blood pressure कम नहीं हो रहा है, या फिर आपका blood pressure हल्का फुल्का बढ़ा रहता है, बॉर्डर लाइन हाई है और आप दवाइयां नहीं ले रहे हैं, तो इन दोनों ही केसेस में आप ये होम रेमेडीज़ ट्राई कर सकते हैं। ये होम रेमेडीज़ न सिर्फ आपका blood pressure कम करेंगी बल्कि ओवरऑल आपकी जो कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है उसको भी इम्प्रूव करके आपकी सेहत में इजाफा करेंगी। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है Garlic. Garlic एक पावर हाउस है एंटीऑक्सीडेंट्स का दोस्तों, और ये ना सिर्फ आपके blood pressure को कम करता है बल्कि इसके साथ साथ ओवरऑल जो आपकी कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है उसको भी इम्प्रूव करने का काम करता है। ये आपकी बॉडी के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, आपके ट्राइग्लिसराइड्स लेवल को कम करता है और आपकी जो इम्यूनिटी है उसको एनहांस करने का काम करता है। Garlic के अंदर एक कंपाउंड पाया जाता है जिसको बोलते हैं एलिसिन, और एलिसिन जो है दोस्तों ये हमारे खून को पतला करने का काम करता है, यानी ये एज अ ब्लड थिनर काम करता है और हमारे खून के जमने को, यानी थक्का जमने को या थ्रोम्बस बनने को या नसों के ब्लॉक होने को कम कर देता है। Garlic को अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं इसके मेडिसिनल बेनिफिट्स लेने के लिए, तो उसके लिए आपको इसे पका के नहीं खाना चाहिए। इसको इस्तेमाल करने का जो बेस्ट तरीका है वो है कच्चा खाना, यानी इसको आप हल्का हल्का बारीक बारीक काट लीजिए और इसको पानी की मदद से आप निगल लीजिए, या फिर इसका आप पाउडर बना के भी ले सकते हैं। अगर आप इसको कच्चा खाना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट दो क्लोव्स Garlic की आप ले सकते हैं, या फिर अगर आप इसका पाउडर बना के लेना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आपको Garlic की जो अलग अलग क्लोव्स होती हैं उनको छांव में सुखा लेना है। जब वो अच्छी तरह से सूख जाएं तो उनको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के आप बारीक पीस लीजिए। करीब एक चौथाई से लेके आधा चम्मच तक इस पाउडर को आप लीजिए सुबह खाली पेट। तो इसकी मदद से न सिर्फ आपका blood pressure कम होगा बल्कि आपकी जो ओवरऑल हेल्थ है वो भी इम्प्रूव होगी। दूसरी बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी जो कि आपके blood pressure को कम करने का काम करती है वो है Black Pepper, यानी कि काली मिर्च। काली मिर्च के अंदर एक कंपाउंड होता है जिसको बोलते हैं पेपरिन, और पेपरिन जो है दोस्तों यही एक एक्टिव कंपाउंड है जो कि सारे मेडिसिनल बेनिफिट्स इसको प्रोवाइड करता है। इनफैक्ट जो खुशबू या धसका हमें आता है काली मिर्च से वो भी इस पेपरिन की वजह से ही आता है। अगर आप काली मिर्च को रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन कम होता है, स्वेलिंग को कम करने का ये काम करता है, आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, लीवर को हेल्दी बनाता है और इसके साथ साथ आपका जो blood pressure है उसको भी कम करने का काम करता है।
Black pepper जो है दोस्तों ये एक रिच सोर्स होता है पोटेशियम का, और पोटेशियम जो है ये हमारे blood pressure को कम करने के साथ साथ हमारे बढ़े हुए हार्ट रेट को कम करने का भी काम करता है। यानी आप कह सकते हैं कि अगर आपको पैल्पिटेशन रहता है, हार्ट की जो आपकी स्पीड है वो ज़्यादा रहती है, पैल्पिटेशन रहता है, घबराहट रहती है, या आपका blood pressure बढ़ा रहता है, तो इन दोनों ही केसेस में आपको काली मिर्च का इस्तेमाल करने से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके लिए आप इसका पाउडर इस्तेमाल करिए। एक कप गुनगुने पानी के अंदर करीब दो चुटकी काली मिर्च आप डाल के ले सकते हैं। इसको अगर आप रेगुलर लॉन्ग टर्म तक यूज़ करेंगे तो ये आपके बीपी को मेंटेन करने का काम करेगा। बट इसकी एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी जो है वो ये कि अगर कभी-कभी आपका blood pressure अचानक से ज़्यादा शूट कर जाता है तो इसका ये पानी अगर आप लेते हैं आ, काली मिर्च वाला, तो ये आपके blood pressure को इंस्टेंटली कम करने का भी काम करता है। बहुत ऐसी कंडीशन में आपको हेल्पफुल ये हो सकता है। तीसरी बहुत ही बढ़िया होम रेमेडी जो कि आपको मैं सजेस्ट करूंगा वो है Arjun Chaal. अर्जुना जो है दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है, ना सिर्फ आपके blood pressure को कम करने के लिए बल्कि मेनली जो इसका यूज़ लोग जानते हैं वो है कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। बट अर्जुन के अंदर दो चीज़ें होती हैं दोस्तों, एक होती है कोएंजाइम क्यू टेन और एक चीज़ होती है अर्जुनॉइड्स। ये दोनों कंपाउंड्स जो होते हैं ये इसको बेसिक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज प्रोवाइड करते हैं। जहां तक बात आती है अर्जुनॉइड्स की, तो ये आपका blood pressure कम करने के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं, आपकी आर्टरीज को हेल्दी बनाते हैं, ब्लड के अंदर जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको रिमूव करने का काम करते हैं और हमारे हार्ट को भी हेल्दी बनाते हैं, स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। इसके साथ साथ जो कोएंजाइम क्यू टेन है ये रिक्वायर्ड होता है हमारी हार्ट की मसल्स के द्वारा, यानी हमारी जो हार्ट की मसल्स हैं उनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है कोएंजाइम क्यू टेन की। जब हमारी एज बढ़ती है तो धीरे धीरे बॉडी के अंदर से जो कोएंजाइम क्यू टेन है ये कम होना शुरू हो जाता है और इसकी वजह से हमारा हार्ट मसल्स कमज़ोर हो जाती हैं और हमें पैल्पिटेशन, घबराहट, हार्ट रेट बढ़ना, blood pressure बढ़ना, इस तरह की बीमारियां होना शुरू हो जाती हैं। तो अगर किसी ज़रिए से हम इस कोएंजाइम क्यू टेन को रेगुलरली अपनी डाइट में लेते रहें तो उसकी वजह से बहुत मुमकिन है कि जो हमारा हार्ट मसल है वो स्ट्रांग बना रहे। और इसी वजह से अर्जुना का रेगुलर इस्तेमाल करने से जो हमारी हार्ट की मसल्स हैं वो स्ट्रांग बनती हैं, पैल्पिटेशन दूर होता है, blood pressure घटता है और ओवरऑल जो हमारा कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है वो इम्प्रूव होता है, क्योंकि ये एक बहुत अच्छा, बहुत रिच सोर्स है कोएंजाइम क्यू टेन का। अगर आप अर्जुन की छाल को रेगुलर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए इसका पाउडर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो इसकी छाल को आप साबुत भी इस्तेमाल कर सकते हैं उबाल के, बट ज़्यादातर जो कॉमनली लोग यूज़ करते हैं वो इसको पाउडर को इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इसका पाउडर इस्तेमाल करते हैं तो करीब आधा चम्मच से एक चम्मच तक इसका पाउडर आप एक ग्लास पानी के अंदर या तो रात को भिगो दीजिए और उसको सुबह छान के पी लीजिए, या फिर सुबह ही सुबह उसको आप एक ग्लास या एक कप पानी के अंदर मिला के उसको उबाल लीजिए और उसको छान के पी लीजिए। इससे आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट्स मिलेंगे in terms of your blood pressure and in terms of your cholesterol.
दोस्तों, लास्ट चीज़ जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है आंवला। आंवला एक बहुत ही रिच सोर्स है विटामिन सी का, जो कि एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट होता है और हमारी बॉडी को, हमारे ब्लड वेसल्स को और हमारे हार्ट को ऑक्सीडेटिव डैमेज से प्रोटेक्ट करने का काम करता है। आंवला अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी बॉडी की जो नसें होती हैं, वेसल्स होती हैं, आर्टरीज होती हैं, उनको रिलैक्स करने का काम करता है और जिसकी वजह से आपका जो blood pressure है वो कम होना शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी स्ट्रेंथन करता है, इम्यूनिटी को भी एनहांस करता है। हमारी बॉडी के अंदर से जो कोलेस्ट्रॉल है, चाहे वो टोटल कोलेस्ट्रॉल हो, चाहे वो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल हो, चाहे वो वीएलडीएल कोलेस्ट्रॉल हो, ये सारे बैड कोलेस्ट्रॉल्स होते हैं, इनको कम करने का काम करता है। ट्राइग्लिसराइड्स को भी कम करने का काम करता है, जो कि अगेन एक बहुत बुरी चीज़ है आपकी हार्ट हेल्थ के लिए। बट इसके साथ साथ ये आपका जो एचडीएल है, यानी जो गुड कोलेस्ट्रॉल है, जो कि हार्ट हेल्थ के लिए ज़रूरी होता है, अच्छा होता है, उसको बढ़ाने का काम करता है। तो एक तरह से ओवरऑल आपकी जो कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है उसमें कोलेस्ट्रॉल प्रोफाइल को भी इंप्रूव करता है, मैनेज करता है, मेंटेन करता है और आपके ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करके आपके बढ़े हुए blood pressure को भी कम करने में आपकी मदद करता है। अगर आप आंवले को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सूखा हुआ आंवला भी मार्केट में मिलता है, आप इसको डायरेक्टली भी खा सकते हैं। बट इसके साथ साथ आप इसका चाहें तो मुरब्बा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका जूस निकाल के भी आप ले सकते हैं, वेजिटेबल जूस। बट मोस्टली अगर हम देखें, क्योंकि हर समय जो फ्रेश आंवला है वो अवेलेबल नहीं होता है, तो ज़्यादातर केसेस में लोग इसके पाउडर को इस्तेमाल करना शुरू करते हैं। इसका अगर आप पाउडर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आधा से एक चम्मच आप इसका पाउडर सुबह खाली पेट और रात को सोते समय इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपको कोलेस्ट्रॉल को और आपके blood pressure को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो दोस्तों, इन चार natural home remedies की मदद से आप अपने बढ़े हुए blood pressure को भी कम कर सकते हैं और इसके साथ साथ ओवरऑल अपनी जो कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ है उसको भी इम्प्रूव कर सकते हैं। ये चारों ही चीज़ें पूरी तरह से नेचुरल हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है और इनको आप जब तक चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। इन चीज़ों को लेने से आपको blood pressure घटने का भी कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि अक्सर क्या होता है, अगर हम ज़्यादा कोई हाई फाई दवाई ले लेते हैं blood pressure की या ओवरडोज कर लेते हैं तो उस केस में कई बार blood pressure कम भी हो जाता है, जो कि अगेन एक बुरी चीज़ है हमारी हेल्थ के लिए। बट क्योंकि ये नेचुरल चीज़ें हैं तो ये आपके blood pressure को मेंटेन रखते हैं, उसको लो भी नहीं लेके जाते हैं और हाई भी नहीं होने देते हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है। अब इन चारों चीज़ों को आपको एक साथ इस्तेमाल करना है या अलग-अलग इस्तेमाल करना है, I am sure कि ये भी कमेंट आने वाला है, तो इस सवाल का जवाब मैं आपको अभी दे देता हूँ। अगर आप इन चीज़ों को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको सारी चीज़ें एक साथ इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें से कोई भी एक या दो चीज़ अपनी सुविधा के अनुसार आप चूज़ कर सकते हैं और उसको रेगुलर इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। Over the period of time एक आध महीने में आप इन चीज़ों को रोटेट कर सकते हैं अपनी सुविधा के हिसाब से या थोड़ा अपने इंटरेस्ट को बढ़ाने के हिसाब से। इन सभी चीज़ों को जब आप यूज़ करेंगे तो इसके साथ अगर आप कोई blood pressure की मेडिसिन ऑलरेडी लेते हैं तो वो भी ले सकते हैं, उसको आपको एकदम से बंद नहीं करना है। कभी भी ऐसा नहीं करना है कि अपनी blood pressure की मेडिसिन एकदम से बिना डॉक्टर की सलाह के बंद कर दी और ये नेचुरल रेमेडीज़ लेना शुरू कर दी।
ये रेमेडीज़ आप एज ए सपोर्टिव थेरेपी ले सकते हैं, या फिर अगर आपका blood pressure बहुत ज़्यादा हाई नहीं रहता है या आप कोई मेडिसिन ऑलरेडी नहीं ले रहे हैं तो उस केस में आप इसको आराम से ले सकते हैं। दवाई के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन दवाई को बंद नहीं करना है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, फ्री है, बहुत बढ़िया है। आने वाले समय में भी आपको इस तरह की बढ़िया बढ़िया वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी करिए ताकि और लोग भी इस वीडियो से कुछ फ़ायदा उठा सकें और अपनी हेल्थ का बेहतर तरीके से ध्यान रख सकें। अगर आपके कुछ थॉट्स हैं तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां पर भी अपना सवाल प्राइवेटली पूछ सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.